दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच में खेले गए मैच में चेन्नई सुपर किंग्स ने रॉयल चैलेंजर्स के ऊपर उनहत्तर रन से बहुत ही आसानी से जीत दर्ज की और इस मैच के प्रमुख हाईलाइट रहे हैं सर रविंद्र जडेजा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम रविंद्र जडेजा के ऊपर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, बेंगलुरु के साथ खेले गए इस मैच में रविंद्र जडेजा ने काफ़ी अच्छी ऑलराउंड परफॉर्मेंस दिखाई, चाहे बैटिंग हो, बॉलिंग या फिर फील्डिंग, तीनों ही क्षेत्रों में रविंद्र जडेजा ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई, जिसकी वजह से चेन्नई ने बेंगलुरु के ऊपर काफ़ी आसानी से जीत दर्ज की, जिसकी वजह से इस जीत का पूरा पूरा श्रेय सर रविंद्र जडेजा को जाता है। सबसे पहले हम रविंद्र जडेजा के बैटिंग के बारे में बात करते हैं। रविंद्र जडेजा जब बैटिंग करने का है तो उनका बहुत ही आसान वाला कैच डैनियल क्रिस्टियन ने छोड़ दिया था, जिसका पूरा पूरा फायदा रविंद्र जडेजा ने लिया। रविंद्र जडेजा ने अपनी पारी में सिर्फ 28 गेंदों का सामना करते हुए बासठ रन बनाए, जिसमें उन्होंने चार चौके और पांच बड़े छक्के भी लगाए और ये पांचों भी छक्के आखिरी यानी बीसवें ओवर में आए। हर्षल पटेल की ओवर थी, जिसमें उन्होंने पहले बॉल पे छक्का लगाया, दूसरे बॉल पे भी सिक्स लगाया, तीसरा बॉल जो कि no ball था उस पर भी जडेजा ने सिक्स लगाया और चौथा बॉल no ball की वजह से free hit करार दिया गया, उस पर भी जडेजा ने सिक्स लगा दिया। पांचवें बॉल पे दो रन लिए, छठे बॉल पे फिर एक सिक्स लगाया और आखिरी बॉल पे जडेजा ने चौका लेते हुए इस ओवर में पूरे सैंतीस रन जड़ दिए। एक ओवर में छत्तीस रन बनाने वाले जडेजा सिर्फ दूसरे प्लेयर है। इससे पहले छत्तीस रन क्रिस गेल ने बनाए थे। क्रिस गेल ने वो पारी आरसीबी की तरफ से खेली थी और जडेजा ने ये पारी आरसीबी के अगेंस्ट खेली है। दोस्तों, सर रविंद्र जडेजा के इस बात पे एक लाइक तो बनता ही है। दोस्तों, हालांकि हर्षल पटेल इस IPL के अभी तक के सबसे बेस्ट बॉलर है। उन्होंने अपने पाँच मैचों में पंद्रह विकेट लेते हुए पर्पल कैप अपने नाम की है और इस मैच में भी उन्होंने अपने पहले तीन ओवर में तीन विकेट चटकाए थे। इस मैच के उनके पूरे स्पेल की बात करें तो उन्होंने शुरू के 18 गेंद यानी कि तीन ओवर में सिर्फ 14 रन दिए थे और आखिरी ओवर यानी छः बॉल में उन्होंने सैंतीस रन दे दिए। इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रविंद्र जडेजा के बैटिंग का लेवल कहाँ तक पहुँच गया है। और जडेजा की फील्डिंग की अगर बात करें तो जडेजा फील्डिंग के लिए हमेशा ही जाने जाते हैं और आज के मैच में भी कुछ ऐसा ही हुआ। हालांकि उन्होंने कोई कैच नहीं लिया इस मैच में, लेकिन एक उन्होंने रनआउट किया और रनआउट भी किसको किया, जिस प्लेयर ने उनका जीरो पे कैच छोड़ा था यानी कि डैनियल क्रिस्टियन, उनको उन्होंने एक रन पे काफ़ी खतरनाक तरीके से रनआउट कर दिया। चलिए अभी बात करते हैं जडेजा के बॉलिंग के बारे में। जडेजा ने अपने चार ओवर के स्पेल में एक मेडन ओवर डालते हुए सिर्फ तेरह रन देकर तीन बहुमूल्य विकेट चटकाए और चेन्नई की तरफ से जडेजा ऐसे पहले प्लेयर है जिन्होंने पचास से भी ज़्यादा रन बनाते हुए तीन विकेट लिए। दोस्तों, चेन्नई की इस जीत के साथ चेन्नई ने बेंगलुरु की जीत के लेकर तोड़ दिया। बेंगलुरु ने अपने शुरू के चारों ही मैच में जीत हासिल की थी, जिसकी वजह से वो पॉइंट्स टेबल पे नंबर एक पर थे और चेन्नई सुपर किंग्स दो नंबर पे थी। लेकिन इस जीत की वजह से चेन्नई सुपर किंग्स एक नंबर पे आ गई दोस्तों, रविंद्र जडेजा के इस पारी के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। दोस्तों, हम जल्दी मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।